इस वीडियो में मजमून Sultan Ahmad Masjid को पढ़ा जाएगा, तो चलिए मिलकर इसे पढ़ते हैं और समझने की कोशिश करते हैं। आप भी पढ़िए। The Sultan Ahmad Masjid is one of the most impressive monuments in the world. यानी Sultan Ahmad Masjid दुनिया की मुतासिर कुन यादगारों में से एक है। It is also known as the Blue Masjid because of the blue tiles that embellish its interior. यानी इसे नीली मस्जिद के नाम से भी जाना जाता है, उन नीले रंग की टाइलों की वजह से जिनकी मदद से इसके अंदरूनी हिस्से को आरास्ता किया गया है या सजाया गया है। Situated in Istanbul, situated in Istanbul, the largest city in Turkey and the capital of Ottoman Empire from 1453 to 1923. यानी ये जिस मस्जिद का जिक्र हो रहा है यहाँ Sultan Ahmad Masjid, ये इस्तांबुल के शहर में वाक़ है जो कि तुर्की का सबसे बड़ा शहर है और जो कि 1453 से लेकर 1923 तक खिलाफत उस्मानिया का दारुल खिलाफा रहा है। It has become the most popular tourist attraction. ये सयाहों के लिए सबसे पुरकशिश जगह बन चुकी है। It was constructed between 1609 and 1616. इसे 1609 और 1616 के दरमियान, दरमियानी जो वक्फा या हिस्सा है इसमें बनाया गया, तामीर किया गया during the rule of Ahmad the First, Ahmad अव्वल की हुकूमत के दौरान। एज वाज द कस्टम, जैसा कि वहाँ पे रवाज था, this masjid like the other masajid of the time, कि ये जो मस्जिद है वो बाकी की तमाम जो मसाजिद थी उस ज़माने की, comprises a tomb of the founder, इसमें इसको बनाने वाले का मकबरा भी शामिल किया जाता था, मदरसा और एक मदरसा भी शामिल किया जाता था, एंड अ हॉस्पिस, जिसे दो चीज़ें मुराद हैं, यानी एक छोटा अस्पताल या फिर कोई सराय वगैरह जहाँ मुसाफिर आके ठहरा करते थे। The construction of the masjid started in 1609. इस मस्जिद की तामीर 1609 में शुरू हुई। The royal architect Sedefkar Mehmet Agha was appointed by the Sultan as in charge of the project. यानी सिदफकार मेहमद आगा को एक शाही मेमार या माहिर तामीरात के तौर पर सुल्तान ने नामज़द किया या चुना और उन्हें इस मंसूबे का उन्हें ज़िम्मेदार बनाया। The opening ceremony was held in 1616 और इसका इफ्तिताह 1616 में हुआ। अनफॉर्चुनेटली, यानी अफसोस के साथ, the Sultan could not see the completion of the masjid in his life. सुल्तान अपनी ज़िंदगी में इस मस्जिद को मुकम्मल होता हुआ नहीं देख पाए। It was completed in the reign of his successor Mustafa the First. ये उनके जानशी मुस्तफ़ा अव्वल के दौर में मुकम्मल हुई। The Blue Masjid reflects the architectural style of both the Ottoman Masjid and Byzantine Church. इस नीली मस्जिद के तामीराती तर्ज में एक उस्मानी मस्जिद और बाज़ंतीनी गिरजे दोनों ही की झलक मिलती है या झलक दिखाई देती है। Hagia Sophia, a masjid, one of the wonders of the Muslim architecture, was also kept in view as a model. यानी इस मस्जिद को बनाते वक्त आया सोफिया, जो कि मुस्लिम फ़न तामीर का एक अजूबा है, उसको भी मद्देनज़र रखा गया। The Blue Masjid even today is considered to be unmatched in splendor, majesty and size. नीली मस्जिद आज भी अपनी शान, अज़मत और हुजम का कोई सानी नहीं रखती, यानी कि इसका कोई मुकाबला नहीं है। The masjid has a spacious forecourt surrounded by a continuous vaulted arcade. मस्जिद का सामने का अहाता जो है वो खासा वसी व अरीज़ है, यानी खासा खुला है। सराउंडेड बाय और उसके इर्द गिर्द, यानी इसके इर्द गिर्द लगातार मेहराबें नस्ब हैं। It has ablution facilities on both the sides. इसके दोनों अतराफ में वज़ू करने की जगहें बनी हुई हैं। In the center, इसके बीचों बीच, there is a fountain, एक फव्वारा है, which is rather small, जो कि खासा छोटा है, in contrast with the magnitude of the courtyard, जो कि वो सहन है उस मस्जिद का, वो उसके मुकाबले में खासा बड़ा है। A heavy iron chain is hung at the upper part of the court entrance. एक बहुत ही वज़नी लोहे की जंजीर बड़े हॉल या के दाखिली रास्ते या दाखिल होने की जो जगह है उस पर लटकाया गया है। एट द वेस्टर्न साइड, मगरबी सिमत को। This side was meant for the Sultan alone, और ये जो सिमत है ये सिर्फ सुल्तान के लिए होती थी, यानी सुल्तान सिर्फ वहाँ से आ, आया करते थे। The chain was put there, यानी इस जंजीर को वहाँ लगाया गया था, so that the Sultan had to lower his head every time he entered the court, ताकि सुल्तान जो है उनको अपना सर झुकाना पड़े जब भी वो मस्जिद के बड़े अहाते या कमरे में दाखिल हों। तो यानी मस्जिद के बड़े सहन या कमरे में दाखिल होते वक्त सुल्तान को इस जंजीर की वजह से अपना सर झुका कर दाखिल होना पड़ता था। It was the symbolic gesture to ensure humility of the ruler in the face of the divine power. तो ये एक अलामती इशारा था आजिज़ी के इजहार के लिए हुक्मरान की तरफ से, जबकि वो ताकत इलाही के रूबरू या सामने पेश होता था, यानी जब वो अल्लाह के सामने पेश होता था। The interior of the masjid at the, at the lower level is lined with more than 20,000 handmade ceramic tiles in more than 50 different tulip designs. मस्जिद का जो अंदरूनी हिस्सा है उसकी निचली सतह पर, यानी उसके किनारों पर बीस हज़ार हाथ की बनी हुई चीनी की मिट्टी की टाइलें लगी हुई हैं, जिन्हें जिन्हें पचास से ज़ायद ट्यूलिप की शक्ल के फूलों के डिज़ाइनों की शक्ल में वहाँ लगाया गया है। एट द गैलरी लेवल, यानी झरोकों या राहदारियों की सतह पर, the design becomes flamboyant with representation of flowers, fruit and cypresses. यानी गैलरी की सतह पर वो नकूश व निगार जो हैं वो खासे भड़कीले हो जाते हैं फूलों, फलों और सरू के दरख्तों के नकूश के शामिल होने से। The upper level of the interior, यानी अंदरूनी जो हिस्सा है उसका उसका जो ऊपर का इलाका है या हिस्सा है, is adorned with blue paint, उसको नीले रंग के यानी नीला जो रंग है उससे सजाया गया है। More than 200 stained glass windows, यानी 200 से भी ज़ायद जो रंग किया हुआ शीशा होता है उसकी जो खिड़कियां हैं, विद इंट्रिकेट डिज़ाइन, जिनमें बहुत ही बारीक नक्शो निगार बनाए गए हैं, allow natural light to brighten up its interior, वो उनकी मदद से यानी उनमें से रोशनी जो है वो छलक कर आती है और इस तरह से उसका अंदरूनी हिस्सा जो है वो रोशन होता है। And the chandeliers further illuminated, और जो वहाँ पर फानूस लगे हुए हैं वो उसे मज़ीद रोशन कर देते हैं with their glow, illuminated with their glow, अपनी चमक से। The decorations include ayat from the Holy Quran, वो जो नक्शो निगार है या सजावट की गई है उसमें कुरान की आयत को भी शामिल किया गया है। The floors are covered with carpets, और ज़मीन को कालीनों से ढांपा गया है। The most important element in the interior of the masjid is the mihrab.
मस्जिद के अंदरूनी हिस्से में जो सबसे नुमाया चीज़ है वो उसका मेहराब है, which is made of finely carved marble, जिसको बहुत ही महारत से तराशे गए संगे मरमर से बनाया गया है। संगे मरमर का ये बना हुआ है। To the right of the mihrab is a richly decorated pulpit, और मेहराब जो है उसकी दाएं जानिब को बहुत ही खूबसूरती से सजाया गया मिंबर मौजूद है। The masjid is so designed that even when it is most crowded, इस मस्जिद को इस तरह से तर्ज दिया गया है, इसको बनाया गया है कि जब इसमें बहुत ज़्यादा भीड़ या हजूम हो जाता है, everyone in the masjid can listen to and look at the imam, तब भी हर एक शख्स जो है वो इमाम को सुन भी सकता है और देख भी सकता है। The royal room is situated at the south east corner. शाही कमरा जनूब मशरकी कोने में वाक़ है। It has its own pulpit that used to be decorated with jade and roses. इसका अपना मिंबर है और जिसे कि हरे रंग के कीमती पत्थरों और गुलाबों से सजाया जाता था। The Blue Masjid has six minarets, यानी इसके जो नीली मस्जिद है इसके छह मीनार हैं। Four minarets stand, one each at the four corners of the masjid. इनमें से चार मीनार जो हैं वो मस्जिद के चारों कोनों पर, यानी एक एक मीनार है। Each of these pencil shaped minarets has three balconies. इनमें से हर एक पेंसिल की शक्ल का जो मीनार है उसकी तीन बेलकोनियाँ हैं। While the other two at the end of the forecourt, जबकि बाकी के जो, जो दो मीनार हैं जो कि सामने के सहन के सिरे पर हैं, हैव ओनली टू बेलकनीज, उनकी सिर्फ दो बेलकोनियाँ हैं। इन द इवनिंग, शाम के वक्त, a large number of tourists and Turks gather in the park facing the masjid. सयाहों और तुर्कों की बहुत बड़ी तादाद उस पार्क में जमा हो जाती है जो कि मस्जिद के बिल्कुल सामने है। To listen the call to the evening namaz, शाम की अजान को सुनने के लिए। The masjid is flooded with with lights and so are the hearts of the believers with divine love. मस्जिद रोशनियों से भरी होती है जैसे कि ईमान वालों के दिल मोहब्बत इलाही से भरे भरे होते हैं। Though much has been lost of the Blue Masjid over the years, गो कि कई सालों के अरसे में नीली मस्जिद का खासा हिस्सा जो है वो खो चुका है। Yet it has not lost the love of its visitors, लेकिन इसको देखने वालों की मोहब्बत में कमी नहीं आई। The masjid is still one of the most visited monuments of the world. ये मस्जिद अब भी दुनिया में सबसे ज़्यादा देखी जाने वाली यादगार है। सबक ख़त्म हुआ।